So welcome back. यहाँ पे जो है the shehnai of Bismillah Khan, जो बेसिकली जो हमारा साउंड है, हमारा जो चैप्टर है the sound of music, इसका जो हमारा एक्सरसाइज का नेक्स्ट पोर्शन है थिंकिंग अबाउट language, तो ये वाला आज हम करने वाले हैं। चलो look at these sentences, इन सेंटेंसेस पे देखिए। Evelyn was determined to live a normal life, ठीक है ना। एवलिन जो थी डिटरमाइन थी एक नॉर्मल लाइफ जीने के लिए। Evelyn manage to concern her Evelyn manage to conceal her growing deafness from friends and teachers, ठीक है ना। एवलिन जो है इनिशियली छुपा पाई किसको, उसकी जो, जो बहरापन उसका बढ़ रहा था अपने दोस्तों से और टीचर से, उसको उसने इनिशियली छुपाया। The italicised parts answer the questions, ठीक है ना। जो इटैलिसाइज्ड पार्ट ऊपर आप देख रहे हैं, ठीक है ना, टू लिव नॉर्मल लाइफ है या to conceal her growing deafness है, ये बेसिकली जो है यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हमें आंसर्स दे रहे हैं, ठीक है ना। आंसर, ये किसी क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। What was Evelyn determined to do, जिस तरह से पहला जो है, पहला ये क्वेश्चन हो कि एवलिन जो है क्या डिटरमाइन करने के लिए, क्या उसको डिटरमाइन है, ठीक है ना, फर्म है। दूसरे के लिए and what did Evelyn manage to do, Evelyn ने क्या चीज़ जो है करने में कामयाब हुई है। They begin with a to verb to leave to conceal, जहाँ पे जो है वर्ब के पीछे जो आप देखेंगे, जहाँ पे वर्ब क्या है, लीव है, इसके पीछे टू लगा है, जहाँ पे कंसील है इसके पीछे टू लगा है, ठीक है ना। इससे हमें पता चलता है तो बेसिकली ये किसी क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं, ठीक है ना। Complete the following sentence, sentences जो नीचे दिए गए सेंटेंसेस हैं इनको आप कंप्लीट करिए। Beginning with a to verb, to verb के साथ इनको शुरू करिए and try to answer the questions in the brackets, ठीक है ना। और जो ब्रैकेट के अंदर जो क्वेश्चंस के इनको आंसर करने की कोशिश करिए, ठीक है। What does it hope to do, ठीक है ना। The school sports team hopes, ठीक है ना, जो स्कूल की स्पोर्ट टीम है वो होप करती है, ठीक है ना। एंड आगे जो है बेसिकली इसका जो हम यहाँ पे डैश भरेंगे ये इसका आंसर ऑटोमेटिकली बन जाएगा। What does it hope to do, ये किस चीज़ की, किस काम को करने की जो है उम्मीद रखती है, ठीक है ना। The school, the school teams, the school, the school sports teams hopes, hopes to win, ठीक है ना। ये जो उम्मीद कर रही है जीतने की कि ये जीतेगी, तो यहाँ पे ये पूछ रहा है ये किस चीज़ की जो है उम्मीद कर रहा है, तो ये ऑटोमेटिकली इसका आंसर बन गया कि यहाँ पे ये जो वर्ब है, ये वर्ब क्या है, विन, इसके पीछे हमने टू लगाया है। जब टू लगाते हैं तो ऑटोमेटिकली ये जो है एक स्टेटमेंट बनती है, बट ये जो है किसी क्वेश्चन का भी आंसर हो सकता है। We all want dash dash, हम सब जो है चाहते हैं, टू तो हमें लगाना ही है, ठीक है ना। हम वी ऑल वांट, हम क्या करना चाहते हैं, we all want to succeed, S S U double C double E D, ठीक है। Okay, did I missed anything? They advised the hearing impaired childs another, ठीक है ना। तो they advised the hearing उन्होंने एडवाइस किया कि जो हेयरिंग इम्पेयर चाइल्ड है, चाइल्ड की मदर को उन्होंने एडवाइस किया कि इस बच्चे को क्या किया जाए, to take her to a specialist, to take her to a specialist, specialist, ठीक है। स्पेशलिस्ट के क्या स्पेलिंग लिखे मैंने, S P E C I A L I S T, ठीक है। The authorities permitted us to, authorities ने हमें इजाज़त दी किसके लिए, खेलने के लिए, टू प्ले, ठीक है ना। The authorities permitted us to sing, the authorities permitted us to to walk, ठीक है ना, कुछ भी हम लिख सकते हैं, ठीक है ना। A musician decided to dash dash, एक म्यूजिशियन जो है decided to play, a musician decided to play a new raga, new raga, ठीक है ना। तो ये जो है हम टू जो है वर्ब के पीछे जो है हमें लगाना है। जस्ट इसके अलावा कुछ और भी आपके पास हो सकते हैं, तो डजेंट मैटर। मैंने एक बार कहा कि ये जो ब्लैंक्स जो है यहाँ पे बाउंड नहीं होती, इनके आप अंदर जो है सिर्फ आपको कंसेप्ट समझना है कि आपको क्या चीज़ यहाँ पे करना आना चाहता है। टू विन कॉम्पिटिशन है जिस तरह से, ठीक है ना। टू सक्सीड इसने इधर भी फिल किया है। To take care of the child, ठीक है ना। टू परफॉर्म जो है जिस तरह से इसने किया है। टू प्ले म्यूजिक जो है इस तरह ने इस यहाँ पे बनाया है, तो ठीक है ना, वेरी कर सकता है। दिस डजेंट मीन के जो यहाँ पे आप लिखेंगे, जब वहाँ पे लिखेंगे इससे कोई इम्पैक्ट पड़ेगा, बट प्रोवाइडेड ये कि टू आपको लगाना है वर्ब के पीछे। This is the this is something जो एग्जामिनर को चाहिए। देन है हमारा question second, from the text on Bismillah Khan. Bismillah Khan पे जो टेक्स्ट है, find the words and phrases that match these definitions and write them down. हम, ठीक है ना, हमें वो वर्ड्स और फ्रेजेस जो लिखने हैं जो जिनकी डेफिनेशन जो है इन इनसे मैच कर रही हो। The number of paragraph where you will find the words phrases has been given from you in brackets, given for you. देखिए जहाँ पे क्या the home of royal people, जो रॉयल लोग होते हैं उनके घर को हम क्या कहते हैं, तो इसका जो है इसके लिए जो है इस पूरी लाइन के बदले जो है ऊपर वर्ड यूज़ हुआ है, जैसे रॉयल, रॉयल रेजिडेंस होता है हमारे पास। रॉयल रेजिडेंस का क्या मतलब होता है, वो लोग जहाँ पे जो रॉयल लोग जो है रहते हैं, ठीक है ना। तो इसका कहाँ पे हमें पहले पैराग्राफ पॉइंट फर्स्ट के अंदर जो है आपको ये वाला वर्ड मिलेगा, ठीक है ना। अब ये वाला जो वर्ड है इसका मतलब होता है ये, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसी तरह से हमें जो है पांचवें में देखना है, तो ये किस वर्ड का जो है मतलब है, the state of being alone, मतलब अलग, अकेले होना, तो ये होता है solitude, S O L I T U D, ठीक है ना, सॉलिट्यूड, ठीक। तो बेसिकली एक्चुअल में क्या है, ऊपर टेक्स्ट में आपको रिवर्स जाना है, वहाँ पे ढूंढने हैं जी।
ठीक है ना। जिस तरह से रॉयल रेजिडेंस है, दूसरे का क्या है सॉलिट्यूड, तीसरे a part which is absolutely necessary, एक वो पार्ट जो पूरी तरह से जो है ज़रूरी है, तो इसको क्या कहते हैं इंडिस्पेंसेबल, ठीक है ना। To do something not done before, कुछ ऐसा करना जो पहले ना किया हो किसी ने, दैट इज़ इन्वेंट का मतलब है। विदाउट मच एफर्ट, बिना किसी जो है एफर्ट डाले हुए, इसको कहते हैं एफर्टलेसली, आसानी से। Quickly and in large quantities, तेज़ी से और एक लंबी एक बड़ी क्वांटिटी में, थिक एंड फास्ट, ठीक है ना। तो ये इसका मतलब है। बेसिकली ये वाले वर्ड्स हैं जो टेक्स्ट के अंदर यूज़ किए गए हैं, तो ये एक्चुअल में जाकर हमें ढूंढने थे, तो यहाँ पे आपको कलेक्टर मिल जाते हैं। बट कंसेप्ट इज दैट कि जो पॉइंट आपको दे रखा है उसमें जाकर आपको जो है ढूंढना है ये किसकी मीनिंग है। Then we have next one and यहाँ पे है, ठीक है, टिक द राइट आंसर, ठीक है ना। यहाँ पे जो है हमें राइट वन टिक करना है। When something is revived it remains dead alive, ठीक है ना। जब किसी को रिवाइव करते हैं तो ये वाली जो चीज़ होती है क्या होती है, ठीक है ना, uh, ये डेड uh, होती है uh, या लाइव होती है। अगर हम किसी चीज़ को रिवाइव करते हैं, रिवाइव किस चीज़ को करेंगे जो ख़राब होगी, तो ये क्या होगी, अगेन लाइव्स अगेन होती है, ठीक है ना। फिर से मतलब इसमें जो है ये फिर से ज़िंदा हो जाती है। अगर मोबाइल ख़राब होता है उसको रिवाइव करेंगे तो अगेन वो ठीक हो जाता है। When a government ban something, जब एक गवर्नमेंट किसी चीज़ को बैन करती है, इट वांट्स इट, ये जब गवर्नमेंट किसी चीज़ को बैन करती है तो वो क्या चाहती है कि ये स्टार्ट हो कि ये ख़त्म हो, वो चाहती है कि ये ख़त्म हो, तो फॉर दैट हमें कौन सा टिक करना चाहिए, दिस वन स्टॉप, ठीक है। एंड इस तरह से आप जब नीचे जाएंगे तो यू विल सी हियर, ठीक है, welcome it, we find it interesting, ठीक है। When something is considered auspicious, ठीक है ना, जब किसी चीज़ को जो है ऑस्पिशियस कंसीडर किया जाता है, अच्छा समझा जाता है, तो उसको हम वेलकम करते हैं, वेलकम इट, ठीक है ना, इसको टिक करेंगे। When we take to, uh, when, uh, when we take to something we find it, ठीक है ना, uh, जब हम किसी चीज़ में इंटरेस्ट लेते हैं तो हमें जो है ये क्या चीज़ लगती है, ये तो इंटरेस्टिंग लगती है हमें, इंटरेस्टिंग को करेंगे टिक, ठीक है ना। Uh, व्हेन यू अप्रिशिएट समथिंग, जब आप किसी चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं, you, you find it good and useful, find it of no use, जब आप किसी चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं तो आपको ये गुड और यूजफुल लगती है, तभी आप करते हैं। व्हेन यू रेप्लिकेट समथिंग, जब आप किसी चीज़ को कॉपी करते हैं, दोहराते हैं, You do it, you do it for the first time, आप इसको पहली बार करते हैं, फॉर सेकंड टाइम आप इसको दूसरी बार करते हैं। जब रेप्लिकेट करते हैं तो पहले ये चीज़ हो चुकी है, फिर से कर रहे हैं आप, ठीक है ना। देन है when you come to terms with something, जब आप किसी के साथ जो है किसी मायदे पे आते हैं, टर्म्स पे आते हैं, it is still upsetting, no longer upsetting, ठीक है ना, it is no longer upsetting, ठीक है ना। जब आप किसी के साथ मायदा करते हैं तो फिर जो है वो अपसेटिंग नहीं रहता। चलिए उसके बाद आता है आपका dictionary work. The sound of shehnai is auspicious, ठीक है ना, जो shehnai का साउंड होता है वो ऑस्पिशियस होता है। The auspicious sound of shehnai is usually heard at marriages, ये जो ऑस्पिशियस साउंड होता है shehnai का, मैरिजेस पे हम इसको सुनते हैं, ठीक है ना। ऑस्पिशियस का मतलब है शुभ होना, अच्छा होना। The adjective auspicious can occur after the verb, uh, verb be as in the first sentence. Uh, जो हमारा ऑस्पिशियस है, ठीक है ना, जैसा कि हम जो है पहले सेंटेंस के अंदर देख पा रहे हैं, तो ये वाला जो हमारा द एडजेक्टिव है ऑस्पिशियस, ये जो है वर्ब बी के बाद जो है आ सकता है, ठीक है ना। As in the first sentence or before a noun as in the second sentence, या फिर नाउन से पहले जो है दूसरे सेंटेंस में जिस तरह से आ रहा है, ठीक है। But there are some adjectives which can be or before a noun as in the second, ठीक है ना। आ, लेकिन जो है कुछ हमारे पास जो नाउन है, ठीक है ना, the adjectives auspicious can occur for the verb, uh, after the verb be as in the first sentence or before a noun as in the second sentence, ठीक है ना। But there are some adjectives which can be used after the verb, verb be and not before a noun, ठीक है ना। लेकिन हमारे पास कुछ एडजेक्टिव्स हैं जो वर्ब बी के बाद जो है इस्तेमाल होते हैं और लेकिन नाउन से पहले नहीं होते। एग्जाम्पल के तौर पे उस्ताद फयाज खान वाज ओवरजॉयड, ठीक है ना। The overjoyed man, we can not say the overjoyed man, ठीक है। यहाँ पे जो नाउन है इसको एडजेक्टिव के बाद हम इस्तेमाल नहीं करते। दिस इज समथिंग, ये चीज़ जो है आपको बता रहे हैं। अगर एडजेक्टिव ये वाला है, ठीक है ना, तो हम जो है यहाँ पे इसको जो नाउन है उसके बाद में यूज़ करते हैं, पहले इसको यूज़ करके बाद में नाउन नहीं यूज़ करते, ठीक है। Look at these entries from the Oxford Advanced Learner Dictionary. इन एंट्रीज के बारे में आप देखिए जो एडवांस्ड जो डिक्शनरी से ले गई हैं, ठीक है ना। एडजेक्टिव ओनली बिफोर नाउन, जिसको नाउन के पहले आपको यूज़ करना है, एडजेक्टिव नॉट बिफोर नाउन, ठीक है ना। तो जस्ट आप इसको रीड कर सकते हैं एंड हम मूव करते हैं नीचे।
Consult your dictionary and complete the following table. Dictionary को कंसल्ट करिए और नीचे वाला जो टेबल दे रखा है इसको पूरा करिए। The first one has been done for you, पहला आपके लिए कर दिया गया है। एडजेक्टिव है आपका इंडिस्पेंसेबल, ओनली बिफोर नाउन, सिर्फ इसको आप जो है नाउन से पहले यूज़ कर सकते हैं। नॉट बिफोर नाउन, आप इसको नाउन से पहले यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है ना। देन है both before and after the verb, आप इसको दोनों टाइम पे पहले जो है वर्ब के पहले या वर्ब के बाद भी जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसको टिक किया। इम्प्रेस्ड को अगेन सिमिलर वे में जो है both before and after the verb जो है इसको हम और अभी जो है इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अफ्रेड की अगर हम बात करें, ठीक है ना, अफ्रेड जो है हमारा इसको हम आफ्टर द वर्ब यूज़ करते हैं, आफ्टर द वर्ब, ठीक है। आउटडोर जो है हमारा जिस तरह से इसको ओनली बिफोर नाउन जो है हम इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। इसी तरह से अगेन पैटर्नल है आपका, ठीक है ना। देन आपका जो है काउंटलेस है, ठीक है ना। देन आपका प्राइसलेस है, इसको आफ्टर वर्ब जो है यूज़ करते हैं, आफ्टर वर्ब भी यूज, आफ्टर वर्ब भी यूज़ करते हैं हम, ठीक है। जस्ट यहाँ पे जो है इसको हमने इज़ दैट क्लियर, तो ये है आपका प्राइसलेस, ठीक है। Use these words in phrases और सेंटेंसेस ऑफ योर ओन। अपने जो फ्रेजेस और सेंटेंसेस हैं उनके अंदर आपको इस्तेमाल करना है। तो indispensable, then impressed, afraid, outdoors, paternal, countless, priceless. तो ये सेंटेंसेस है आपका, you can check them out once. Then उसके बाद है आपका स्पीकिंग वाला पोर्शन, तो स्पीकिंग वाला आते हैं। तो ये है आपका imagine the famous singer Kishori Amonkar is going to visit your school. Imagine करिए ये आपके स्कूल में विजिट कर रहा है। You have been asked to introduce her to the audience before her performance. आपको बताया गया है कि आप जो है उसको इंट्रोड्यूस करेंगे अपनी ऑडियंस के सामने। How would you introduce her, आप उसको कैसे इंट्रोड्यूस करेंगे। Here is some information about Kishori Amonkar who can find on the internet, ठीक है ना। यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन है अमन किशोरी के बारे में जो इंटरनेट पे आपको मिल सकती है। Read the passage and make notes of the main points about. आप पैसेज को जो है पढ़िए और फिर जो मेन नोट्स बनाइए, उसकी पेरेंटेज, स्कूल म्यूजिक के बारे में लिख के रखिए, अचीवमेंट्स उसकी, इंस्पायरेशन अवार्ड्स जो है, ये जो नीचे पैराग्राफ दे रखा है इसमें से जो है फिल्टर आउट आपको करके इसके नोट्स बनाने हैं, ठीक है ना। एक आपको दे रखा है एक बड़ा सा पैराग्राफ जो है आपको इसके नोट्स बनाने हैं। तो सिंपली।
ये आपको जो है खुद करेंगे आप इसको। देन उसके बाद है use your notes on Kishori Amonkar to introduce her imaginary audience, ठीक है ना। तो अब आप इसको इंट्रोड्यूस करवाएंगे तो अगेन जो है ये आप सेल्फ करेंगे। राइटिंग है उसके बाद if you work hard you know where you are going, अगर आप हार्ड वर्क करते हैं तो तुम्हें आपको पता होता है कि आप कहाँ पे जा रहे हैं, ठीक है। अगेन जो है यहाँ पे सेकंड वन जो है आपके लिए यहाँ पे मेंशन कर रखा है, आप इसको जो है चूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद राइटिंग पे आते हैं, तो अगर आप हार्ड वर्क करते हैं तो आप जानते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं, आप वहाँ पहुँच जाते हैं, एवलिन कहती है। You have now read about two musicians, अब आपने दो म्यूजिशियन के बारे में पढ़ा, एवलिन और उस्ताद Bismillah Khan के बारे में। Do you think that they both worked hard, तुम्हें लगता है कि उन दोनों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की। Where did they want to go, वो कहाँ जाना चाहते थे। Answer these questions in two paragraph, दो पैराग्राफ में आपको इसको आंसर करना है। One on each of two musicians, एक एक पैराग्राफ दोनों म्यूजिशियंस पे आपको जो है लिखना है, ठीक है। पहला हो गया एवलिन के बारे में एंड दूसरा पैराग्राफ हो गया उस्ताद Bismillah Khan के बारे में, यहाँ तक, ठीक है। तो इसके साथ ही हमारा ये वाला जो चैप्टर है ख़त्म हो जाता है। आप मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन मेक श्योर आप चैनल को subscribe करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Will be meeting again, thank you for watching.